क्वेश्चन 9 देखिए, f R to R g R to R, तो यहाँ इसकी तरह ही डोमेन दे रखी है, तो सभी बराबर हो जाएंगे, तो fog और gof तो एग्जिस्ट करेंगे। आप लिखोगे clearly fog and gof exist, सभी पार्ट्स के लिए, इसके जितने भी पार्ट्स हैं सभी के लिए एग्जिस्ट करेंगे। तो हम सबसे पहले निकालते हैं फर्स्ट वाले पार्ट के लिए fog ऑफ एक्स। इसको लिख सकते हैं हम f of g x, g x की वैल्यू है sin(x, तो f of sin(x। अब f में जहां भी x है वहां sin(x रख दो, तो यहां आ जाएगा sin(x और ये प्लस में 1। इसके बाद आप निकालोगे gof ऑफ x, इसको आप लिख सकते हो g of f x। F x है हमारे पास that is x plus 1। अब g में जहां भी x है वहां x plus 1 रख दो, तो sin x plus 1। Second part को देखिए, fog ऑफ x निकालेंगे, f of g x, g x की वैल्यू है यहां पर 2x plus 3, तो जहां भी f में x है वहां 2x plus 3 रख दो यहां पर, तो 2x plus 3 plus 1 यानी 2x plus 4। इसके बाद हम निकालेंगे gof of x, f x है हमारे पास x plus 1, so g of x plus 1, जहां भी g में x है वहां x plus 1 रख दो, तो 2 into x plus 1 plus 3 यानी 2x plus 2 plus 3 is 2x plus 5। अब इसका थर्ड पार्ट देखेंगे, सो fog ऑफ x को हम लिख लेंगे f of g x, g x की वैल्यू है √1 माइनस एक्स स्क्वायर, तो f में जहां भी x है वहां ये रख दो, तो ये आ जाएगा 10 और इसका angle √1 minus x square. Gof of x हम निकालेंगे तो g of f x, f x है हमारे पास tan x, तो जहां भी g में x है वहां tan x रख दो, तो ये हो जाएगा √1 माइनस tan square x। तो इनके लिए हमने fog gof निकाल दिए। अब हम देखते हैं नाइन्थ के नेक्स्ट पार्ट्स। नाइन्थ का फोर्थ पार्ट देखिए, हमें यहाँ पर f(x जो है वो √x, and जो g(x है वो मॉड्यूलस ऑफ x दे रखा है। हमें यहाँ पर fog ऑफ x निकालना है, तो इसको हम लिख सकते हैं f of g x, और g x की वैल्यू है मॉड्यूलस ऑफ x, यानी f(x में जहाँ भी x है वहाँ पे आप मॉड्यूलस ऑफ x रख देंगे तो ये बन जाएगा root of modulus of x। Gof of x हम निकालेंगे तो इसको लिख सकते हैं g of f x। G f x किसके बराबर है, रूट एक्स के, तो g x में जहां भी x है वहां रूट एक्स रख देंगे तो यहां पे आ जाएगा। इसके बाद इसका फिफ्थ पार्ट है f x is equal to modulus of x and g x is equal to greatest integer function of x। हमें निकालना है fog ऑफ x, इसको लिख सकते हैं f of g x। G x की वैल्यू है greatest integer function of x, तो f में जहां भी x है वहां greatest integer function of x रख देंगे तो ये हो जाएगा this function. Gof of x निकालेंगे तो ये हो जाएगा g of f x। F x किसके बराबर है, मॉड्यूलस ऑफ x के, तो मॉड्यूलस ऑफ x को यहां पे रख देंगे तो ये फंक्शन हमारे पास आ जाएगा। इसके सिक्स्थ पार्ट को देखेंगे तो f(x है greatest integer function of x, g x है हमारे पास sin πx, तो gof ऑफ x निकालेंगे तो वो हो जाएगा g of f x। F x की वैल्यू है हमारे पास greatest integer function of x, तो यहां आ जाएगा sine greatest integer function of x। अब जो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है यहाँ पे इसकी जो वैल्यू है वो सम इंटीजर मिलेगी, और हम जानते हैं कि साइन एन पाई जीरो के बराबर होता है, because sine n pi is zero, तो ये जीरो हो जाएगा। fog ऑफ x जो है वो बराबर होगा f of g x। G x की जो वैल्यू है वो है sin πx, तो sin πx यहां रख देंगे तो greatest integer function of sine pi x, ये हमारे पास fog ऑफ x यहाँ पे आ जाएगा।